Delhi jal board में गड़बड़ियों के आरोपों का सामना कर रही Kejriwal सरकार ने बुधवार को एक बड़ा फैसला लिया। दिल्ली के जल मंत्री Atishi ने बताया कि Kejriwal सरकार पिछले पंद्रह साल का सीएजी ऑडिट करवाएगी। उन्होंने कहा कि जल बोर्ड का सीएजी ऑडिट करवाने का ऑर्डर अरविंद Kejriwal ने जारी किया है। यह आदेश देते हुए सीएम Kejriwal ने कहा कि किसी भी कीमत पर भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आदेश मिलने के बाद जल मंत्री Atishi ने भी साफ किया कि भ्रष्टाचार के मामले में हमेशा से aam aadmi party सरकार की जीरो टॉलरेंस नीति रही है। दरअसल विपक्ष बीते काफी समय से delhi jal board में गड़बड़ियों का आरोप लगाता आ रहा है, साथ ही भ्रष्टाचार के आरोप भी लगते रहे हैं। ऐसे में दिल्ली सरकार का सीएजी ऑडिट करवाने का फैसला जांच के लिहाज से काफी अहम साबित हो सकता है, क्योंकि दिल्ली सरकार अब साल दो हज़ार आठ के बाद के जल बोर्ड के सारे अकाउंट खंगालेगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान Atishi ने कहा कि पंजाब में हमारे मंत्री पर आरोप लगे और शुरुआती जांच पर मंत्री को हटा दिया गया था। उन्होंने कहा कि aam aadmi party सरकार ने आज तक न एक पैसे का भ्रष्टाचार किया है और न ही आगे करेगी। Atishi ने यह भी साफ किया कि पारदर्शिता के लिए delhi jal board का पिछले पंद्रह सालों के कार्यकाल का सीएजी ऑडिट करवाना जरूरी है।
दिल्ली सरकार ने पिछले आठ साल में ना एक पैसे का भ्रष्टाचार किया है और ना एक पैसे का भ्रष्टाचार करेगी। लेकिन क्योंकि आज पब्लिक डोमेन में delhi jal board को लेके, जो दिल्ली की सरकार का एक हिस्सा है और एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, बार बार विपक्ष द्वारा सवाल उठाए जा रहे हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal जी ने ट्रांसपेरेंसी के इंटरेस्ट में, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने के इंटरेस्ट में और सारे तथ्यों को सामने लाने के लिए delhi jal board का पंद्रह साल का स्पेशल ऑडिट सीएजी द्वारा ऑर्डर किया है। कल दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal जी ने यह फैसला लिया है कि दो हज़ार आठ से लेके अब तक delhi jal board के सारे अकाउंट्स को सीएजी द्वारा स्पेशल ऑडिट करवाया जाएगा। ये special audit Delhi Jal board act और सीएजी का duties, powers and conditions of service act के तहत करवाया जाएगा। हम सीएजी के साथ बैठकर इसके सारे टर्म्स एंड कंडीशंस तय करेंगे और हम सीएजी से आग्रह करेंगे कि जल्द से जल्द इस ऑडिट को करें।